एक डोर्सल प्लेट, एक वेंट्रल प्लेट और दो लेटरल प्लेट्स होती हैं, और दोनों एंटीना एक रिसेप्टर का काम करते हैं एनवायरमेंटल कंडीशंस को रिसीव करने का। एक तो मेरे साइड वाला हिस्सा और एक आपकी साइड वाला हिस्सा। तो आपकी साइड वाला ब्रूड पाउच, इस गिजर्ड की आउटर वॉल तो मस्कुलर है, लेकिन बीच में अब जो वो दो ब्रांचेस निकली जिनको आपने ट्रेकिया कहा, वो आगे जाके फिर छोटी-छोटी ब्रांचेस में डिवाइड होती हैं। तो छोटा जो लार्वा जैसा दिखता है वो निम्फ है। अब ये निम्फ क्या करेगा? बॉडी की बात की तो हमने हेड और ट्रंक देखा था, नेक नहीं देखा, टेल नहीं देखा था, ध्यान कीजिए। मैंने चार पार्ट बताए थे एम्फीबिया में, गिल्स होंगे, उसके बाद बच्चों बकोफेरेंजियल कैविटी होगी। बस याद एक ही बात रखनी है, how many pair of cranial nerve found in the frog. बात करते हैं नेक्स्ट टॉपिक की, जिससे हमेशा एक क्वेश्चन आया है और आगे भी आएगा। क्लियर? नाम है बच्चों Cockroach, और एनिमल कहां का है? फाइलम ऑर्थोपोडा का है। वहां से अपन इसकी शुरुआत करेंगे। अब इसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है कि आप ऑर्थोपोडा को याद कर लीजिए तो काफी सारे कैरेक्टर तो आपको यहां पर अपने आप ही स्किप हो जाएंगे, तो दिक्कत नहीं आएगी। चलिए बात करते हैं बच्चों फाइलम ऑर्थोपोडा। ऑर्थोपोडा की सबसे बड़ी क्लास का नाम है इंसेक्टा, और उसी का मेंबर है बच्चों पेरीप्लेनेटा अमेरिकाना। जूलॉजिकल नेम याद रखिए, पेरीप्लेनेटा अमेरिकाना। बच्चों इसके जनरल कैरेक्टर्स बहुत सारे हैं जो NCERT ने दिए हैं। आप अल्फाबेट का एक ऑर्डर लिख लो ताकि ये पूरा पेज ही आपको याद हो जाएगा। एन ओ ओ सी सी, ये पांच अल्फाबेट लिखिए, फुल फॉर्म में लिखवाता हूं नीचे ताकि आपको पूरा पेज याद हो जाएगा। N for nocturnal, N O O C C, N for nocturnal, O for omnivorous, again O for oviparous, nocturnal, omnivorous, oviparous, C for cursorial, C U R, cursorial, that means fast runner, जो तेज दौड़ता है। क्लियर? और लास्ट सी फॉर है कैनिबेलिज्म, जो अपनी स्पीसीज को खाता है, C A double N I, cannibalism. Cannibalism जो सेल्फ स्पीसीज अपने मेंबर्स को खा जाता है, उसे हम कैनिबलिज्म के नाम से जानते हैं। तो एन ओ ओ सी सी, ये अल्फाबेट याद रख लेना, जनरल कैरेक्टर आपके सारे आपको अच्छे से याद हो जाएंगे। बच्चों इनकी यदि हम लेंथ की बात करें तो Cockroach की लेंथ 0.25 इंच से लेकर 3 इंच तक की होती है। क्लियर? कलर आपको जानते ही हैं, मुझे बताने की आवश्यकता नहीं होनी चाहिए कि Cockroach कैसा होता है, कैसे कलर का होता है। चलिए बात करते हैं बच्चों इसकी मॉर्फोलॉजी की, और फिर बाद में इसके अंदर जितने भी सिस्टम्स हैं उनकी हम बात करेंगे। रिदम से याद रखना अपने आप याद रहेगा। देखिए सबसे पहले बात करें इसके बॉडी के कंप्लीट कवरेज की। आर्थ्रोपोडा में हमने पढ़ा था, आर्थ्रोपोडा में काइटिनस एक्सोस्केलेटन एक बहुत बड़ा पार्ट होता है जो इनके सर्वाइवल से रिलेटेड है।
जो काइटिनस एक्सोस्केलेटन है वो यहां प्लेट्स के फॉर्म में होगा। एक डोर्सल प्लेट, एक वेंट्रल प्लेट और दो लेटरल प्लेट्स होती हैं। And these plates are called sclerites. Underline करते चलिए, स्क्लेराइट्स। जो स्क्लेराइट ऊपर होती है वो है टर्गम यानी टर्गाइट, जो नीचे होती है वो स्टर्नम यानी स्टर्नाइट, और जो साइड में है वो प्लूरोन यानी प्लूराइट। तो टर्गाइट, स्टर्नाइट और प्लूराइट, ये तीन जो प्लेट्स हैं ये Cockroach की बॉडी के सेगमेंट्स पर चारों तरफ मिलेंगी। बच्चों जैसे एक ऊपर हो गई, एक नीचे, दो साइड में, तो इन्हें एक पतली सी मेम्ब्रेन, एक थिन मेम्ब्रेन, एक फ्लेक्सिबल मेम्ब्रेन इन्हें जोड़ती है, जिसका नाम आर्थ्रोडियल मेम्ब्रेन और आर्टिकुलर मेम्ब्रेन होता है, ध्यान रखिएगा। यानी पूरा एक कवरिंग जो बनाना है वो कवरिंग बनाने में मेम्ब्रेन का और इस स्क्लेराइट्स का एक बहुत ही बड़ा यूजफुल इंपॉर्टेंस यहां देखने को मिलता है। फिर जब इसकी बॉडी पर आते हैं तो जैसे मेरा हाथ है इस तरीके का Cockroach है, ये हेड हो गया, ये इसका कौन सा पार्ट है, थोरेक्स वाला, और पीछे कौन हो गया, एब्डोमेन हो गया। तीनों पार्ट पर जो जो स्ट्रक्चर है उनको सीधा सीधा याद करना है। नेक्स्ट हम चलें सबसे पहले बच्चों इनके हेड वाले पोर्शन पर। तो आप देखिए हेड इस तरीके से ट्रायंगुलर है, ऊपर ब्रॉड है, नीचे नैरो है। और ये जो हेड है ये बॉडी से 90 डिग्री राइट एंगल पर है, जिसे हाइपोग्नेथस कंडीशन कहते हैं। हाइपोग्नेथस कंडीशन में देखने को मिलेगा। और यहां इस हेड के जस्ट पीछे एक फ्लेक्सिबल नेक आपको देखने को मिलेगी, जिसकी वजह से इसका हेड जो है वो आसानी से रोटेट हो सकता है, घूम सकता है। तो हेड पर तो छोटी-छोटी बातें याद रखनी है। अब जब हेड पर आप जाओगे तो यहां आपको कंपाउंड आईज मिलेंगी, एक इधर और एक इधर, ध्यान रखना। और कंपाउंड आईज के आगे की तरफ एक सॉकेट होगा, उस सॉकेट में एंटीना रखा हुआ है। इसके पास दो एंटीना हैं, राइट, और दोनों एंटीना एक रिसेप्टर का काम करते हैं, एनवायरमेंटल कंडीशंस को रिसीव करने का एक रिसेप्टर के फॉर्म में काम करते हैं। ये बात अपने को ध्यान में रखना है। क्लियर बच्चों? उसके बाद हम देखें नेक्स्ट आगे, तो आप देखिए नीचे की तरफ माउथ पार्ट्स देखने को मिलेंगे। जैसे मैं यहां हाथ पे बात कर रहा हूं तो देखिए माउथ इसके नीचे है, इसकी बकल कैविटी जिसे प्री ओरल कैविटी कहते हैं वो बैक साइड पर है। तो कैसे होगा, जैसे हमारा फेस है सेम उसी तरीके से अपर लिप, लोअर लिप और लेटरल वॉल। तो अपर लिप तो होता है लैब्रम, अंडरलाइन कीजिए, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, पूरा टॉपिक तो एक सांस में पढ़ाना है। हमेशा स्टडी जब भी करें, जब मन हो तो पूरी तरीके से करें, नहीं है तो थोड़ा सा टाइम गैप दे सकते हैं, लेकिन जरूर करें।
सुनो ध्यान से, ये अपर लिप है, इसे कहेंगे लेब्रम, ये लोअर लिप है जो कि लेबियम है, ध्यान रखना है। लेटरल वॉल में दो माउथ पार्ट याद रखना, एक मैक्सिला और एक मैंडिबल, और मैंडिबल ऐसे हॉरिजॉन्टल मूवमेंट से फूड को क्रश करते हैं और इसलिए इनके माउथ पार्ट्स का टाइप होता है biting and chewing type mouth part. तो एक लेब्रम ऊपर है, एक लेबियम नीचे, लोअर लिप है, दो साइड में मैक्सिला और मैंडिबल है, ध्यान रखना। और अंदर जो हमारी टंग है वैसे ही इसके पास टंग है जिसका नाम है हाइपोफेरिंक्स। क्या नाम है? हाइपोफेरिंक्स। तो इनमें नाम इंपॉर्टेंट नहीं है, इनकी लोकेशन इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना कि कौन कहां प्रेजेंट होता है, उसका साथ में एक सफिक्स बना के या एक प्रीफिक्स बना के दे दिया जाएगा, तो आपको याद रखना पड़ेगा कि ये चीजें है कहां पर। तो ये इसके बाइटिंग एंड च्यूइंग टाइप के माउथ पार्ट्स हैं। आगे बढ़ते हैं, थोरेक्स पर आते हैं। देखिए आपके एआईपीएमटी NEET में बच्चों थोरेक्स से क्वेश्चन आ चुका है रिसेंटली और वापस आने के चांसेस है क्योंकि यहां बच्चा भूलता है लोकेशन को। देखो तीन सेगमेंट होते हैं, प्रोथोरेक्स, मीजोथोरेक्स, मेटाथोरेक्स। तीन सेगमेंट होते हैं थोरेक्स में। दो स्ट्रक्चर याद रखनी है, एक लेग्स का याद रखना है कहां कहां होती है और एक विंग्स का याद रखना है कहां कहां होते हैं। तो देखो तीनों जो सेगमेंट हैं प्रो, मीजो, मेटा, तीनों पर वन वन पेयर लेग्स होंगी, ध्यान रखिए। लेग्स आप जानते हैं जॉइंटेड अपेंडेज हैं, हर एक लेग में भी फाइव सेगमेंट होते हैं, वैसे ज्यादा याद नहीं रखना सेगमेंट के नाम। तो जॉइंटेड अपेंडेज लेग्स वन पेयर हैं और हर सेगमेंट पर होंगी, पहली बात याद हो गई सबको। दूसरी बात आती है विंग्स की, जो सबसे इंपॉर्टेंट है। पहला प्रोथोरेक्स पर विंग्स नहीं होते, मतलब पहले वाले पर कुछ एब्सेंट करना है थोरेक्स में तो पहले वाले पे करना, ध्यान रखना, एक जनरल याद रख लोगे तो भी याद हो जाएगा। मीजोथोरेक्स पर इसके फोर विंग्स होते हैं और जो लास्ट का मेटाथोरेक्स पे उस पे इसके हाइंड विंग्स होते हैं। अब जैसे मान लीजिए यहां Cockroach है तो Cockroach के दोनों विंग्स उसकी बॉडी पर है और आपको दिखाई दे रहे हैं, तो ये फोर विंग्स हैं। ये फोर विंग्स बॉडी के प्रोटेक्शन में काम करते हैं और मेल में तो ये बॉडी से भी बाहर निकले होते हैं, ध्यान रखिएगा। तो आप यदि स्टेबल Cockroach देख रहे हैं तो आपको सबसे पहले फोर विंग्स दिखाई देंगे, ध्यान रखना, जो कि केवल प्रोटेक्शन में काम आते हैं। अब देखो उस साल जो क्वेश्चन आया ना बच्चों, उसमें NCERT ने इनकी जो स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक लिखी है उसको भी उन्होंने पुट कर दिया था। कैसे? ये डार्क होते हैं, ओपेक होते हैं और लेदरी होते हैं। ये वर्ड भूल नहीं जाना कि छोटे से पॉइंट क्या पूछेगा, उन्होंने इसको भी मिक्स करके दे दिया। ओपेक हैं, डार्क हैं और लेदरी होते हैं, ये आपको ध्यान में रखना है। उसके बाद आप देखिए जो पीछे वाले ऊपर वाले जो विंग्स थे उनको यदि आप हटाएंगे तो नीचे जो विंग्स निकलेंगे वो इनके उड़ने वाले विंग्स हैं जो कि फ्लाइट में हेल्प करते हैं, उनसे ये फिर फ्लाइट करना शुरू करता है।
वो मेम्ब्रेनस हैं, पतले होंगे, मेम्ब्रेन लाइक होंगे, तभी तो वेट कम होगा और तभी उड़ने में हेल्प कर सकते हैं, और ट्रांसपेरेंट होते हैं। ये बात आपको अच्छे से याद रखना है। तो डार्क लेदरी ओपेक किसको कहोगे जरा बताइए? फोर विंग्स को। ट्रांसपेरेंट मेम्ब्रेनस किसको कहोगे? प्रोटेक्शन में कौन हेल्प करेगा? फोर विंग्स। और उड़ने में कौन हेल्प करेगा? Hind wing. बड़ी छोटी सी बातें हैं, लेकिन बच्चों कैरेक्टर आते ही हम कई बार उलझ जाते हैं, तो इनको जनरल वे से याद रखिएगा। अब आते हैं Cockroach के उस सेगमेंट पर जो सबसे ज्यादा कॉम्प्लेक्सिटी वाला होता है। इसको समझना चाहिए और आसानी से समझने के लिए हमने ये जो स्लाइड आपको दिखाई है इसको ध्यान से देखिए। देखिए हेड में सिक्स सेगमेंट होते हैं जो एडल्ट में फ्यूज होकर सिंगल रह जाता है। थोरेक्स में थ्री अभी पढ़े थे, अब आते हैं एब्डोमेन पर, पीछे वाले हिस्से पर। सबसे पहले तो ये याद रख लो कि एब्डोमेन में टेन सेगमेंट्स होते हैं। अब टेन को मैं चेंज कर रहा हूं, मेल में नाइन दिखाई देते हैं और फीमेल में सेवन दिखाई देते हैं। लिख दो उसके सामने, टेन के सामने, in male nine, in female seven. इसका मतलब हम तीन अलग-अलग बातें कर रहे हैं और बात दो की कर रहे हैं, मेल की फीमेल की। तो ये चक्कर क्या है बच्चों? सेगमेंट्स जो आपको दिखाई नहीं दे रहे उन्हें हम कहते हैं मॉडिफाइड एंड रिड्यूस सेगमेंट। यानी है तो टेन, लेकिन जब हम ऑब्जर्वेशन पर जाते हैं और कुछ दिखाई नहीं देते, इसका मीनिंग क्या है कि ये रिड्यूस हो चुके हैं या मॉडिफाइड हो चुके हैं, जो रिमेनिंग आपको दिखाई नहीं दे रहे हैं। तो हमेशा ब्रैकेट में एक चीज याद रखनी है नाइन और सेवन के साथ, रिमेनिंग आर मॉडिफाइड और रिड्यूस्ड, या तो मॉडिफाइड हो चुके हैं या रिड्यूस हो चुके हैं और हमें दिखाई नहीं दे रहे हैं, ध्यान रखना। अब एब्डोमेन रीजन में मेल फीमेल में एक छोटा सा डिफरेंस जो आपको ध्यान रखना है। देखो ध्यान से सुनना, मैंने कहा था टर्गम ऊपर है, स्टर्नम नीचे है और प्लूरोन साइड में है। सबसे पहले हम बात कर रहे हैं फीमेल की, जहां से क्वेश्चन ज्यादा आता है। फीमेल में नीचे वाले हिस्से पे जा रहे हैं, इधर ध्यान से देखिए सब लोग, ये सेवंथ स्टर्नम है, इसके आगे एट्थ स्टर्नम है और उसके आगे नाइन्थ स्टर्नम है। यानी सिक्स, उसको तो छोड़ दो, सेवन, एट और नाइन पर चल रहे हैं। कौन कौन सा है? सेवन, एट, नाइन। नीचे की बात कर रहे हैं तो स्टर्नम है कि टर्गम है? स्टर्नम है, ध्यान रखना। अब हुआ क्या इसके अंदर की जो सेवन है वो तो अपनी जगह पर है, लेकिन जो आगे का एट और नाइन है उसने एक ओवरलैपिंग करके एक पाउच बना दिया। जेनाइटल पाउच कहते हैं बच्चों इसको। सेवन नीचे रह गया और एट और नाइन ने इसको फोल्ड कर दिया। टर्गम तो ऊपर है, ध्यान रखना, ये बॉडी के अंदर की बात चल रही है। तो सेवन नीचे रह गया और एट और नाइन स्टर्नम ने ओवरलैपिंग की है, ध्यान रखिएगा, और उससे एक पाउच बनता है, that one is genital pouch. अब इस जेनाइटल पाउच के भी दो हिस्से हैं, जैसे कि ये पेन देख रहे हैं आप सब लोग, एक तो मेरे साइड वाला हिस्सा और एक आपकी साइड वाला हिस्सा। तो आपकी साइड वाला ब्रूड पाउच है जिसे आप जेनाइटल चैम्बर कह सकते हैं, और मेरी साइड वाला ऊथी का पाउच है जहां पर ऊथी का स्टोर होते हैं, ध्यान रखिएगा। वापस समझो, ये सेवंथ है, एट नाइन ने फोल्ड किया तो पूरा एक चैम्बर बना। उसके भी मेरे इस पेन से दो हिस्से हैं, एक आपकी साइड वाला याद है ब्रूड पाउच, और एक मेरे साइड वाला जिसे हम कहेंगे ऊथिका पाउच। और इन दोनों चैम्बर में जो तीन स्ट्रक्चर आपको मिलेंगी उसको अंडरलाइन कीजिएगा। एक तो गोनोपोर मिलेगा, एक कोलेटरल ग्लैंड्स मिलेंगी, आपको ध्यान रखना, और एक आपको मिलेगा बच्चों स्पर्मेथिका के पोर्स। तो गोनोपोर, स्पर्मेथिका पोर्स और कोलेटरल ग्लैंड की ओपनिंग्स यहां आपको देखने को मिलेंगी। ये बात हमें नहीं भूलना है, क्लियर? तो ये बात केवल मैंने स्टर्नम की की है। अब मैं आ रहा हूं किस पर, मेल के ऊपर। अब मेल पर ध्यान से सुनो, ऊपर टर्गम नीचे स्टर्नम दोनों को यूज करना है। फीमेल में केवल स्टर्नम यूज किए थे हमने, और वो भी सेवन एट नाइन यूज किए थे, ऊपर की तो बात ही नहीं की। यहां मुझे टर्गम भी लेना है और मुझे स्टर्नम भी लेना है। तो टर्गम कौन सा, नाइन और टेन। टर्गम कौन सा बच्चों, नाइन और टेन, और नीचे केवल नाइन्थ स्टर्नम, उसको मैंने लिया तो बीच में जो पाउच बना वो भी जेनाइटल पाउच है। इधर सेवन एट नाइन में सेवन नीचे रह गए, एट नाइन ने फोल्ड किया, इधर फोल्ड करने की जरूरत ही नहीं है। जो नाइन और टेन है टर्गम वो, और यहां नीचे जो नाइन्थ स्टर्नम है वो, तो बीच में जो पोर्शन बना वो क्या है, जेनाइटल पाउच है। यहां भी गोनोपोर होगा, मेल गोनोपोर। यहां पर भी बच्चों आपको गोनोपोर मिलेगा, एनस मिलेगा, और गोनेपोफाइसिस जो किसका एक्सटर्नल जेनिटेलिया होता है वो आपको देखने को मिलेगा। तो यहां भी तीन स्ट्रक्चर हैं, फीमेल में भी तीन स्ट्रक्चर की हमने बात की थी। तो सबसे बड़ा कंफ्यूजन जो है वो यहां मिलता है। अब जब इस Cockroach के लिए हम एक क्वेश्चन डेराइव करते हैं कि which of the following part in cockroach body is related to characteristic of sexual dimorphism, यानी हेड, थोरेक्स और एब्डोमेन में सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म के कैरेक्टर कहां मिलेंगे, तो एब्डोमेन में मिलेंगे। देखिए ध्यान से देखना, Cockroach को जब हम बैक साइड से देखें लास्ट में, तो यहां पर आपको चार ऐसे कंपार्टमेंट देखने को मिल सकते हैं, प्रोजेक्शन देखने को मिल सकते हैं, निडल्स देखने को मिल सकती हैं। मैं बात कर रहा हूं बच्चों मेल के अंदर, मेल में चार होंगे और फीमेल के बैक एंड पर दो होंगे, राइट? ध्यान से देखना, ये वाला और ये वाला जो है इन्हें कहेंगे एनल स्टाइल। बात चल रही है मेल की, मेरी वॉच साइड क्या है, मेल वाली साइड है। तो ये है एनल स्टाइल जो फीमेल के ऊथिका पोर को ओपन करते हैं ड्यूरिंग द कॉपुलेशन, और बीच वाले एनल सरकाई है जो इसके साउंड रिसेप्टर होते हैं बच्चों, ध्यान रखिएगा। यानी कि Cockroach का माउथ उस साइड में है और आप धीरे-धीरे भी जाएंगे उसकी तरफ तो बैक साइड के जो उसके बीच वाले दो एनल सरकाई है साउंड रिसेप्टर, उनसे वो आपके छोटे से भी वाइब्रेशन को रिसीव करेगा और आगे पहुंच जाएगा या दौड़ पड़ेगा, कर्सोरियल एक्टिविटी शो करेगा या छोटी फ्लाइट भी ले सकता है। क्लियर? अब फीमेल की जब बात करें तो फीमेल में केवल बीच, जैसे चार तो हटा दीजिए यहां से दो बीच वाले, केवल बीच वाले दो सेगमेंट हैं जिन्हें हम दो प्रोजेक्शन हैं जिन्हें हम कहते हैं एनल सर्काई, यानी कुल मिलाकर एनल सर्काई दोनों में मिलेंगे और एनल स्टाइल केवल मेल में मिलेंगे। तो बताइए दोनों को डिफरेंस, डिफरेंशिएट करना हो तो हमें कौन से स्ट्रक्चर को यूज करना पड़ेगा? एनल स्टाइल। बात समझ में आई? तो इन पॉइंट्स को अच्छे से याद रखना कि जेनिटल पाउच कैसे बनता है और एनल स्टाइल और एनल सर्काई में कैसे डिफरेंस लाना है, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। बच्चों अब इसकी फिजियोलॉजी पर चलते हैं, डाइजेस्टिव सिस्टम पर आते हैं सबसे पहले। देखो ध्यान से सुनिए, जैसे हमारी डाइजेस्टिव कैनाल है वैसे इसकी है, तो कोई खास बात आपको नहीं मिलेगी, कुछ एडवांटेज है वो अपन देखते हैं। हमारा माउथ है, इसके पास भी माउथ है। हमारी बकल कैविटी, इसके पास प्री ओरल कैविटी होती है, आप चाहें तो छोड़ सकते हैं। प्री ओरल कैविटी के बाद इसके पास फेरिंग्स है, जो कि एक छोटी ट्यूब है, शॉर्ट ट्यूब होती है, ध्यान रखिएगा। और ये जो फेरिंग्स है बच्चों, it will open into oesophagus, जहां से NCERT का डायग्राम शुरू होता है। ईसोफेगस एक ट्यूब लाइक है, नैरो ट्यूब है, और आगे जाके वो फूल जाती है, एक्सटेंड हो जाती है एक सैक लाइक स्ट्रक्चर में, जिसका नाम होता है क्रॉप। क्या नाम होता है? क्रॉप। अब देखो डायग्राम को देखिए आप, डायग्राम में आपको सलाइवरी ग्लैंड्स दिखाई दे रही है। ये जो सलाइवरी ग्लैंड्स है इसका मतलब सलाइवा रिलीज होता है, और इसकी ओपनिंग इसकी बकल कैविटी में होती है, और इस सलाइवा में एंजाइम्स होते हैं। तो Cockroach में क्वेश्चन आता है डाइजेस्ट, डाइजेशन स्टार्ट फ्रॉम, तो बकल कैविटी लिखा नहीं है, लेकिन सलाइवरी ग्लैंड दिखाने से ही पता लग गया कि डाइजेशन सबसे पहले स्टार्ट Cockroach में कहां होता है बच्चों, बकल कैविटी में, क्योंकि वहां सलाइवा रिलीज होता है। दूसरा क्वेश्चन आता है कि मैक्सिमम डाइजेशन कहां होता है, तो जो क्रॉप आप देख रहे हैं इस क्रॉप में मैक्सिमम डाइजेशन होता है। इस पॉइंट को आपको अच्छे से याद रखना है। And this crop is extension of oesophagus. Clear है? अब जब हम इस क्रॉप के नीचे आते हैं तो हमें एक छोटी सी फ्लोर मिल मिलती है जिसे गिजर्ड कहते हैं। जैसे हमने बर्ड्स में बात की थी, यहां भी गिजर्ड है। इस गिजर्ड की आउटर वॉल तो मस्कुलर है, लेकिन बीच में यहां सिक्स क्यूटिकुलर टीथ मिलते हैं। कितने बच्चों? सिक्स क्यूटिकल के बने हुए, काइटिन के बने हुए टीथ आपको देखने को मिलेंगे, जो ग्राइंडिंग में हेल्प करेंगे, ध्यान रखिएगा। और यह भी है ध्यान रखने वाली बात कि इसकी ग्राइंडिंग ऊपर वाले पार्ट में होती है, नीचे फिल्ट्रेशन होता है, नीचे फूड छन जाएगा और ऊपर इसकी ग्राइंडिंग होगी, ध्यान रखना। और इसी गिजर्ड को हम लोग Cockroach में भी देखते हैं और बर्ड्स में भी याद रखते हैं। क्लियर? फिर इसके जस्ट नीचे जाएं तो six to eight blind ducts देखने को मिल रही हैं आपको, जिन्हें हम हिपेटिक सीका के नाम से जानते हैं। ये डाइजेस्टिव एंजाइम्स रिलीज करते हैं जो क्रॉप तक पहुंचते हैं। ये ऊपर की साइड में होते तो ऊपर से नीचे आता है इनका सिक्रेशन। तो डाइजेस्टिव एंजाइम्स को एक क्रॉप तक पहुंचाते हैं और इसलिए क्रॉप में मैक्सिमम डाइजेशन होता है बच्चों, ध्यान रखिएगा। तो digestion start from the buccal cavity, maximum digestion in crop, ये बात भूलना नहीं है, क्योंकि वो बात में से बात निकालेगा। डायग्राम दे रखा है तो पूछ सकता है कहां क्या हो रहा है।
उसके बाद हम नीचे गए तो हमारी Cockroach में मिडगट स्टार्ट होती है। अब जो मिडगट है उसकी एक खास बात होती है बच्चों, जो फॉरगट है Cockroach की, जो माउथ से और आपके गिजर्ड तक जाती है, फॉरगट गिजर्ड तक पूरा कंप्लीट, तो इसके अंदर क्यूटिकल होती है ताकि कोई भी पार्टिकल इसकी वॉल को डैमेज ना करे। लेकिन जब मिडगट में आता तो क्यूटिकल नहीं होता, इसलिए वॉल डैमेज हो सकती है। और इसलिए इसकी वॉल क्या करती है मिडगट की, उसके ऊपर एक मेम्ब्रेन रिलीज करती है ताकि वो उसे प्रोटेक्ट कर सके। ये मेम्ब्रेन परमिएबल होती है, इसमें डाइजेस्टिव एंजाइम जा भी सकते हैं और डाइजेस्टेड फूड बाहर भी आ सकता है। तो यहां सिर्फ दो क्वेश्चन याद रखना कि मिडगट में होता क्या है। इसके एंटीरियर पार्ट में डाइजेशन कंप्लीट हो जाता है, digestion completed in anterior midgut, और absorption completed in posterior midgut. Absorption food का पोस्टीरियर मिडगट में हो जाता है। स्टार्ट तो कहां हुआ? बकल कैविटी में डाइजेशन। मैक्सिमम कहां हुआ? क्रॉप में। कंप्लीट कहां हुआ? एंटीरियर मिडगट में। और एब्जॉर्प्शन कंप्लीट कहां हुआ? पोस्टीरियर मिडगट में। बस ये दो बातें मिडगट के लिए याद रखनी है। फिर मिडगट से हाइंडगट आई तो जंक्शन आया और जंक्शन पे मिलती है मैल्पीजियन ट्यूब्यूल्स। 100 से 150 मैल्पीजियन ट्यूब्यूल्स आपको येलो कलर की देखने को मिलेगी। क्लियर? फिर उसके बाद हाइंडगट आती है जिसके पार्ट्स हम ऑलरेडी जानते हैं, ileum, colon, rectum and also anus. ये बात हमें ध्यान में रखनी है। तो ये बड़ा सिंप्लीफाइड किया गया है जो आपको अच्छे से याद रखना है। नेक्स्ट आते हैं बच्चों ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम पर। देखिए Cockroach की NCERT के डायग्राम है, पहले हम आगे बढ़ते हैं फिर वापस बैक साइड पर आएंगे। देखो ऑर्थोपोडा में आपने पढ़ा था कि इसमें एक बड़ी सी कैविटी होती है, दैट इज कॉल्ड हीमोसील, क्योंकि इसमें ब्लड वेसल्स बहुत वीक होती हैं और जितनी होती हैं वो सब खुलती तो इसी हीमोसील में है, लेकिन उनका कोई यूज नहीं है। तो डेफिनेटली हम ये कह सकते हैं कि जो कुछ यूज है वो हीमोसील का है। और हीमोसील में जो लिक्विड है वो हीमोलिम्फ है, जो कि कलरलेस हीमोलिम्फ होता है, उसमें कोई रेस्पिरेटरी पिगमेंट नहीं होता। क्यों? क्योंकि इनका रेस्पिरेटरी सिस्टम आपको बताएगा कि डायरेक्ट एक्सचेंज होता है गैसेस का टिश्यू के साथ में और ब्लड के साथ में, वो अपन देखेंगे अभी आगे। तो आपने देखा कि इनके अंदर हीमोसील है, हीमोसील में कलरलेस हीमोलिम्फ है और हीमोसाइट्स नाम की सेल्स भी होती हैं, ध्यान रखना। क्लियर? और जब हीमोसील प्रेजेंट होगी तो ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम एक कैविटी के फॉर्म में जाना जाएगा और उसे कहेंगे ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम या लैक्यूनर टाइप भी कहते हैं। लैक्यूना बन जाता है, कैविटी को लैक्यूना भी कहते हैं। तो लैक्यूनर टाइप या ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम यहां मिलेगा, हीमोसील मिलेगा, कलरलेस हीमोलिम्फ मिलेगा और हीमोसाइट मिलेगा। उसके बाद जब हम इसकी बॉडी में जाते हैं तो अब आपको वो पिछला जो डायग्राम है वो एक्सप्लेन करेगा। देखिए इस डायग्राम में आप देख रहे हैं कि इसकी पूरी बॉडी में हीमोसील है। क्लियर बच्चों? यहां समझने की बात और याद रखने की बात है क्योंकि यही इंपॉर्टेंट पार्ट है। तो आप देखिए जहां ये ब्लू कलर के डॉट्स लगे हुए हैं, ये इसकी नर्व कॉर्ड वाला पार्ट है।
तो जिस नर्व कॉर्ड की पार्ट पे ये आपको पूरा एक पूरा एरिया दिखाई दे रहा है बच्चों, नर्व कॉर्ड जहां है उसे कहते हैं पेरीन्यूरल साइनस। क्योंकि एक डॉटेड पार्ट अपन ने बनाया है नीचे और ऊपर, इन्हें डायफ्राम कहते हैं, याद रखने की जरूरत नहीं है। ये डायफ्राम है जिसके नीचे पूरा पार्ट जो ब्लू कलर के डॉट से दिखाई दे रहा है वो है पेरीन्यूरल साइनस। और नीचे वाली डॉटेड लाइन से ऊपर वाली डॉटेड लाइन तक का जो एरिया है दैट इज पेरीविसरल साइनस, जहां एलिमेंट्री कैनाल होती है। जानते हैं एलिमेंट्री कैनाल बड़ी होती है, ब्रॉड होती है, तो एरिया भी ज्यादा चाहिए, तो अपने आप याद रहेगा कि नीचे तो नोटोकॉर्ड है, नर्व कॉर्ड है, और ऊपर की साइड में हमारी एलिमेंट्री कैनाल देखने को मिलती है हीमोसील के अंदर। क्लियर? इन दोनों से कोई फर्क नहीं पड़ना, याद है नहीं है कोई दिक्कत नहीं। सबसे पहले ऊपर वाला पार्ट याद होना चाहिए। देखिए ऊपर वाला जहां आपको ये चैम्बर्स दिख रहे हैं रेड कलर के, ये हार्ट के चैम्बर्स हैं। टोटल थर्टीन चैम्बर्स होते हैं, डोर्सल साइड में होते हैं, ट्यूब लाइक होते हैं और पल्सेटिंग होते हैं। तो एक अल्फाबेट का ऑर्डर याद कर लो, लिख लो। इनका जो हार्ट है उसे लिख दो D T P C heart, सारे कैरेक्टर याद हो जाएंगे हमेशा के लिए। D T P C heart, D for dorsal, T for tubular, P for pulsating and C for chambered. Dorsal, tubular, pulsating, chambered heart. अब NCERT की बातें अपने आप शामिल हो गई इसमें। डी फॉर डोर्सल ऊपर दिखाई दे रहा है, टी फॉर ट्यूबुलर दिखाई दे रहा है, पल्सेटिंग नीचे आते हैं डायग्राम पर। देखिए इसके हर चैम्बर से ये एलरी मसल्स यहां जुड़ी हुई हैं और ये ट्वेल्व पेयर्स होती हैं, ध्यान रखना। चैम्बर्स तो थर्टीन होंगे लेकिन मसल्स जो हैं वो ट्वेल्व पेयर्स होंगी, ध्यान रखिए, जिन्हें एलरी मसल, और ये कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्स होती है, इसी वजह से इनमें पल्सेशन होता है और ब्लड का फ्लो होता है, ध्यान रखिएगा। अब कैसे यहां ब्लड फ्लो है वो समझो। इसका जो हार्ट चैम्बर है ना बच्चों, वो फनल शेप होता है, आगे से नैरो और पीछे से ब्रॉड होता है, और आगे का नैरो पार्ट पीछे वाले के ब्रॉड पार्ट के अंदर एंटर करता है, तब जाके ब्लड का फ्लो आपको नजर आता है। और हर एक चैम्बर में आप देखिए दो छोटे छोटे से ब्लू डॉट्स हमने वहां पर रिप्रेजेंट किए हैं, ये ऑस्टिया कहलाते हैं। तो इसी से आपको ब्लड फ्लो याद रखना है। कैसे? सबसे पहले क्या हुआ बच्चों कि जो ब्लड पेरीविसरल और नीचे पेरीन्यूरल में था, सपोज मान लीजिए पेरीन्यूरल में था तो वो निकल के जाएगा पेरीविसरल में, और पेरीविसरल वाला निकल के जहां हार्ट चैम्बर है उस चैम्बर में जाएगा, उस साइनस में जाएगा जिसका नाम है पेरिकार्डियल साइनस। और पेरिकार्डियल साइनस से जो आपने छोटे छोटे होल बना रखे हैं चैम्बर में ऑस्टिया, उसके थ्रू वो चैम्बर के अंदर जाएगा। तो पाथ पता होना चाहिए कि साइनस से ऑस्टिया, ऑस्टिया से चैम्बर।
और फिर हमें ब्लड का फ्लो याद होना चाहिए कि जो आप देख रहे हैं चैम्बर, उसमें आगे नैरो है पीछे ब्रॉड है, आगे नैरो है पीछे ब्रॉड है, आगे नैरो है पीछे ब्रॉड है, और हर एक चैम्बर दूसरे चैम्बर में ओपन हो रहा है। तो अपने आप ही ब्लड का फ्लो हमें पोस्टीरियर से एंटीरियर आता हुआ नजर आएगा। तो ध्यान रखना चैम्बर्स के नंबर, ध्यान रखना एलरी मसल्स के नंबर, ध्यान रखना हार्ट का टाइप डीटीपीसी, और यह भी याद रखना कि फ्लो कहां से कहां जा रहा है, साइनस से चैम्बर और चैम्बर से पोस्टीरियर से एंटीरियर, ध्यान में रखना। तीन बातें गिनती की याद होनी चाहिए बस, इससे ज्यादा हमें NCERT ने एक्सप्लेन नहीं किया है तो हम इसको यहीं पर देखकर छोड़ देंगे। क्लियर? तो ये जो कहानी है ये बच्चों सर्कुलेटरी सिस्टम की है, ये अपने को ध्यान में रखना है। ओके, आगे आते हैं रेस्पिरेटरी सिस्टम पर। देखो इसकी जो बॉडी है उस पर जो साइड की प्लेट थी उसका नाम क्या था? प्लूराइट, प्लूरोन। इस बॉडी पर पूरी पर जो लेटरल साइड है उस पर टेन पेयर्स होल मिलेंगे आपको। उन होल्स का नाम है स्पाइरेकल। क्या नाम है? स्पाइरेकल। तो पहली बात ten pair spiracle located on pleuron, ये लाइन याद होनी चाहिए। क्लियर? अब इसका एक मैकेनिज्म है वो समझना बड़ा इंटरेस्टिंग भी है और थोड़ा डिफरेंशिएट भी करता है हमारे से। जैसे मान लो ये होल है, तो जो होल है वो एक चैम्बर में खुलेगा, उसका नाम होगा एट्रियम, उसको एट्रियम कहते हैं। फिर वो एक बड़ी ट्यूब में जाता है, जैसे कि हमारी ट्रैकिया है ना, इसके पास भी एक बड़ी ट्यूब है लेकिन उसका नाम ट्रैकिया नहीं है, वो ट्रैकियल ट्रंक होता है। हमारी ट्रैकिया और इसकी होती है ट्रंक, ध्यान रखना। और फिर वो ट्रंक दो पार्ट में डिवाइड होती है, जिसे हम हमारे अंदर ब्रोंकस कहते हैं, लेकिन इसमें ट्रैकिया कहते हैं। ये डिफरेंस है। यानी इसकी जो ट्रैकियल ट्रंक है, इसकी जो ट्रैकियल ट्रंक है वो हमारी ट्रैकिया है, और इसकी जो ट्रैकिया डिवाइड होती है वो हमारे अंदर कौन है? ब्रोंकस है। ये उल्टा सिस्टम यहां देखने को मिलता है, यानी इसमें जो डिवीजन है उसको ट्रैकिया कहते हैं। अब जो वो दो ब्रांचेस निकली जिनको आपने ट्रैकिया कहा, वो आगे जाके फिर छोटी छोटी ब्रांचेस में डिवाइड होती है, उन्हें कहते हैं ट्रैकियोल्स। क्या कहते हैं उन्हें? ट्रैकियोल। और ये ट्रैकियोल टिश्यू में जाके मर्ज हो जाती है और सीधा ऑक्सीजन टिश्यू को प्रोवाइड करेंगी। तो बताइए एनवायरमेंट से, स्पाइरेकल से होती हुई, ट्रैकिया से होती हुई, ट्रैकियोल से होती हुई सीधा टिश्यू में आई, तो इसे कहा जाएगा डायरेक्ट एक्सचेंज ऑफ गैसेस। क्या कहेंगे इसे? Direct exchange of gases. क्या यहां ब्लड का रोल था? तो फिर क्या ब्लड में पिगमेंट की जरूरत है क्या? तो इसका जो ब्लड हीमोलिम्फ है वो कलरफुल होगा या कलरलेस होगा? कलरलेस होगा, इसलिए ब्लड का कोई रोल नहीं होता है। करेक्ट इनकरेक्ट में स्पेशली आपको इस पॉइंट का ध्यान में जरूर रखना पड़ेगा, वरना ये गलती यहां पर हो सकती है, ध्यान रखिएगा। ओके, एक्सक्रीटरी सिस्टम में आते हैं। देखो अभी अभी आपने डाइजेस्टिव सिस्टम देखा, डाइजेस्टिव सिस्टम में मिडगट और हाइंडगट के जंक्शन पर मैल्पीजियन ट्यूबुल्स 100 टू 150 नंबर्स हमने देखा है, येलो कलर की ट्यूब्स हैं।
अब ये जो आप देख रहे हैं, सपोज ये एलिमेंट्री कैनाल है बच्चों, ये मिडगट है, ये हाइंडगट है, और यहां जंक्शन पे ट्यूब्स हैं, तो पूरी एलिमेंट्री कैनाल के बाहर कौन है? हीमोसील, पूरा हीमोसील है। तो जितनी भी वेस्ट मटेरियल आएगा वो पहले हीमोसील में आएगा, ध्यान रखना। नाइट्रोजन जो वेस्ट है वो नाइट्रोजनस वेस्ट यहां आएगा हीमोसील में। अब हीमोसील से रिसीव करेंगे ट्यूब्स जो कि जंक्शन के ऊपर हैं, राइट। उस ट्यूब के अंदर, उस मेलपीजियन ट्यूबुल में जब आप जाओगे तो ग्लैंडुलर और सीलिएटेड एपिथेलियम होती है जो उस नाइट्रोजन वेस्ट को खींच लेती है, कहां से? हीमोसील से, और फिर कन्वर्ट करती है मैकेनिज्म के थ्रू यूरिक एसिड में। और वो यूरिक एसिड ये बच्चों हाइंड गट में डाल देता है, क्योंकि ऊपर मिड गट है, नीचे हाइंड गट है, बीच में ट्यूबुल है। ट्यूबुल बाहर से मटेरियल को लेगी, यूरिक एसिड बनाएगी और हाइंड गट में नीचे की तरफ डाल देगी, और हाइंड गट इसको बॉडी से बाहर रिलीज करेगी। और इसीलिए हमने इसे कहा यूरिकोटेलिक एनिमल। क्या कहा? यूरियोटेलिक नहीं, यूरिकोटेलिक। वर्ड्स पे ध्यान देना, जल्दबाजी में आंसर यहां गलत होता है, जानते हुए भी गलत होता है, तो अंडरलाइन करने का प्रोसेस हमेशा अपने साथ रखिएगा। क्लियर है? इसके अलावा मेलपीजियन ट्यूबुल्स जो इसका मेन एक्सक्रीटरी ऑर्गन है, चार और ऑर्गन याद रखने हैं, तीन दिए, एक मैं लिखाऊंगा आपको। फैट बॉडी जो कि अभी अभी हमने डायग्राम देखा था जिसमें बीच का पेरी विसरल साइनस था, उसमें पड़ी होती है एलिमेंट्री कैनाल के आसपास। तो फैट बॉडी स्टोरेज एक्सक्रीशन का काम करती है। फिर आपने जो हार्ट देखा था थर्टीन चैम्बर, उसकी वॉल में भी एक सेल होती है नेफ्रोसाइट, वो भी स्टोरेज एक्सक्रीशन का काम करती है। तीसरा लिखो क्यूटिकल, क्यूटिकल। तो देखो fat body, nephrocyte and cuticle, ये तो मेल फीमेल दोनों में मिलेंगे एज एक्सक्रीटरी पार्ट। लेकिन एक चौथा पार्ट है यूरिकोस ग्लैंड, जो केवल मेल Cockroach में रिप्रोडक्टिव सिस्टम में मिलता है, ध्यान रखिएगा। तो ये डिफरेंस करने वाला क्वेश्चन ये भी बनता है। So uricose gland only in male, ध्यान रखिएगा, स्टोरेज एक्सक्रीशन में हेल्प करता है। कुल फोर कंपार्टमेंट्स हैं, तीन दोनों में मिलेंगे, और यूरिकोस ग्लैंड केवल मेल के रिप्रोडक्टिव सिस्टम में देखने को मिलता है। क्लियर? आगे बढ़ते हैं बच्चों, नर्वस सिस्टम की बात करते हैं। वेरी सिंपल, आपने नॉन कॉर्डेट्स पढ़े थे तो आपने कहा था नर्व रिंग होती है, इसमें भी नर्व रिंग है। ऊपर एक गैंग्लिया सुप्रा इसोफेगल गैंग्लिया, और इस साइड पर होता है सब इसोफेगल गैंग्लिया, और दोनों को जोड़ने के लिए कनेक्टिव होते हैं, तब जाके नर्व रिंग बनती है। बट बच्चों इंपॉर्टेंट पीछे वाला गैंग्लिया है नर्व रिंग में, जिसका नाम है सुप्रा इसोफेगल गैंग्लिया, और वही इसका ब्रेन होता है, ध्यान में रखिएगा। बच्चों इस गैंग्लिया से जो नर्व आती है नो डाउट हेड को ही जाएंगी, और हेड में हमने देखा कि कंपाउंड आईज हैं, हेड में हमने देखा कि वहां पर एंटीना प्रेजेंट है। तो जो भी सुप्रा से नर्व निकलेंगी, जाती तो बहुत सारी जगह है, पर NCERT ने जो स्पेसिफाई किया उसी को याद रखना, कंपाउंड आईज को और एंटीना को जाएंगी।
बच्चों कंपाउंड आईज को भी साथ में देख लें तो देखिए इसके पास दो कंपाउंड आईज हैं, हर एक आई में 2000 यूनिट मिलती हैं, 2000 यूनिट्स, और हर एक यूनिट को बताइए क्या कहते हैं, ओमेटीडिया कहते हैं। क्लियर? यानी Cockroach के सामने आप खड़े हो जाएँ तो Cockroach आपको अपनी आईज में, एक आई में 2000 टुकड़े करेगा और फिर अपने अंदर बनाएगा पर्टिकुलर पार्ट को, पर्टिकुलर पीस को। वो सारे जो स्टिमुलेशन है वो नर्व्स के थ्रू सीधे जाएँगे सुप्रा गैंग्लिया को और तब जाके वो कंबाइंड होंगे और तब उसे एक इमेज नजर आएगा। इतने सारे पार्ट्स में बॉडी को सामने ऑब्जेक्ट को डिवाइड किया तो रेजोल्यूशन कम हो गया, और इसलिए इसमें जो इमेज होती है वो लेस रेजोल्यूशन वाली होती है, लेकिन हाई सेंसिटिव वाली होती है। ध्यान रखना, हाई सेंसिटिविटी आपको देखने को मिलेगी, लेकिन रेजोल्यूशन जो है वो क्या होगा, कम होता है। क्लियर बच्चों? और ये नॉक्टर्नल एनिमल है। अब नॉक्टर्नल एनिमल है, वो लेस रिजोल्यूशन है, ये कुछ बात जमती नहीं है कि यार एक तो रात को उसे घूमना फिरना है और ऊपर से रिजोल्यूशन भी कम है, तो ये हुआ कैसे, आखिर ये उल्टा काम क्यों हो रहा है? ये हो रहा है इसके रेस्पिरेशन की वजह से। देखो होता क्या है बच्चों कि दिन में Cockroach इनएक्टिव और नाइट में एक्टिव होता है। उसका रीजन रेस्पिरेशन है कि रेस्पिरेशन में गैसेज आई, लास्ट में ट्रैक्यूल में पहुँचती है और फिर टिश्यू को जाती है। तो नाइट में क्या होता है कि जो ट्रैक्यूल है उससे सीधा टिश्यू को ऑक्सीजन मिलती है, इसलिए वो फटाफट एक्टिव हो जाता है। लेकिन दिन के टाइम क्या होता है कि जो टिश्यू फ्लूइड है, तो ये ट्रैक्यूल ये टिश्यू दोनों के बीच में वो टिश्यू फ्लूइड आ जाता है, तो गैस पहले ट्रैक्यूल में, फिर टिश्यू फ्लूइड में और फिर सेल को मिलती है। बताइए एक इनडायरेक्ट पाथवे क्रिएट हुआ कि नहीं हुआ? टाइम कंज्यूमिंग पाथवे है तो नो डाउट वो जल्दी से एक्टिव नहीं होता, केवल डायरेक्ट एक्सचेंज नाइट में होता है, इसलिए एक Cockroach जो है वो नॉक्टर्नल एनिमल है। बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, NCERT बेस्ड है। उसने साफ लिख दिया cockroach is more active in night, so called nocturnal animal. अब ये तो NCERT की लाइन हो गई, पर रीजन जरूरी नहीं है कि NCERT बेस्ड हो, वो आपको यहाँ पर अपने आप ही मटेरियल लिख कर दे सकता है। Due to direct exchange of gases in night it is more active. तो ये अपने आप ही NCERT बेस्ड बन गया, इसका रीजन जो आसानी से आपको क्वेश्चन में दिया जा सकता है। क्लियर बच्चों? रेस्पिरेशन के बाद हमने नर्वस सिस्टम लिया, नर्वस सिस्टम में सुप्रा इसोफेगल गैंग्लिया लिया, उसके नर्व्स को हमने देखा कहाँ कहाँ गई। अब बात करते हैं कि जो नर्व रिंग है उसके नीचे वेंट्रल नर्व कॉर्ड होती है, याद करो double ventral solid nerve cord. इसमें गैंग्लिया होते हैं। अभी अभी ब्लू गैंग्लिया देखे थे आपने सर्कुलेटरी सिस्टम में। बैक यदि हम जाएँ इसकी स्लाइड्स पर तो आप देखिएगा जो बैक स्लाइड्स हैं इसकी, उसमें आपने ये डायग्राम देखा था बच्चों। तो देखो जो ब्लू कलर के हैं ये गैंग्लिया है। टोटल 9 गैंग्लिया होते हैं बच्चों, 3 in thorax and 6 in abdomen. Clear? बस इतना ही याद रखना, इससे ज्यादा याद नहीं रखना है।
अब सेंसेशन कहां कहां से रिसीव होता है? एक कंपाउंड आई से होता है, एक एंटीना से होता है, दो तो याद है। एक साउंड रिसेप्टर था पीछे एनल सर्काई, ये भी आपको याद है। लेकिन जो माउथ पार्ट्स हैं इसके, उस पे भी दो पॉइंट याद रखना, मैक्सिलरी पल्प और लेबियल पल्प, ये भी इसके सेंसरी पार्ट होते हैं, ध्यान रखना। टोटल फाइव स्ट्रक्चर को सेंसेशन में लेके जाना। Which one is not related to any type of sensation, ये ऑप्शन दिया जाएगा आपको, तो पांच के अलावा कोई और दिया जाएगा, ये अपने को ध्यान में रखना है। उसके बाद हम आते हैं बच्चों रिप्रोडक्टिव सिस्टम पर। देखिए रिप्रोडक्टिव सिस्टम में आप डायग्राम को याद करना, पॉइंट्स अपने आप याद हो जाएंगे, वरना ये सबसे ज्यादा कॉम्प्लेक्सिटी लेके आता है। एक तो एब्डोमेन रीजन और उसमें भी रिप्रोडक्टिव सिस्टम सबसे कॉम्प्लेक्स है। देखो इसमें पोजीशन बेस्ड बात करना। सबसे पहले हम मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम की बात कर रहे हैं, तो इसमें आप देखिए दो फिलामेंट जो दिख रहे हैं आपको एनलार्ज सबसे ऊपर, वो टेस्टीज हैं, वन पेयर। बच्चों लोकेशन पे स्टार मार्क करना बहुत जरूरी है। फोर से सिक्स एब्डोमिनल सेगमेंट में देखने को मिलेंगे, four to six abdominal segment में देखने को मिलेंगे। फिर उनसे दो पतली ट्यूब्स निकली, थिन ट्यूब, जिनको हम वासा डिफरेंशिया कहते हैं। और वासा डिफरेंशिया एक ब्राउन कलर के पार्ट में जा रही हैं, वो बच्चों सेमिनल वेसाइकल है। सेमिनल वेसाइकल में यदि आप डायग्राम में जाएंगे तो आप देख रहे हैं ना, ये पूरा का पूरा जो पार्ट आपको बीच में ब्राउन कलर का, ये सेमिनल वेसाइकल है। तो देखिए टेस्टीज में स्पर्म बना, डिफरेंशिया से ट्रांसपोर्ट हुआ और कहां चला गया, सीधा सेमिनल वेसाइकल में। तो यहां फंक्शन इंपॉर्टेंट है, it is related to storage of sperms, sperms को स्टोर करता है और साथ में उनको ग्लू के जैसे मटेरियल से फिक्स भी कर देता है, तो छोटे छोटे स्पर्म बॉल बन जाते हैं, यहां पर ध्यान रखिएगा। तो स्पर्म बॉल यहां बनेंगे, जिन्हें आगे फर्दर आप नाम देंगे स्पर्मेटोफोर। क्या नाम देंगे? स्पर्मेटोफोर। अब देखिए बेटा, जो बीच का ब्राउन कलर का पार्ट है उसके पास ये व्हाइट कलर की ट्यूब्स दिखाई दे रही हैं। This one is the utricular gland. इसमें ये जो ट्यूब छोटी बड़ी होती है, लॉन्ग एंड स्मॉल, आप तो सीधा सीधा याद रखना, this one is the utricular gland. और जो अंदर सेमिनल वेसाइकल में स्पर्म बॉल बना, उस पर पहला कवरिंग आता है, वो कवरिंग यही यूट्रिकुलर व्हाइट कलर की ग्लैंड देती है, ध्यान रखना। तो स्पर्म बने, ट्रांसपोर्ट हुए, स्टोर हुए और इस पहली ग्लैंड ने उस पर पहली कवरिंग डाल दी। क्लियर? उसके बाद जो ऊपर अपन देख रहे हैं वो फेलिक ग्लैंड है, उसे मशरूम ग्लैंड भी कहते हैं। और जो ऊपर ही ऊपर आप ब्राउन देख रहे हैं, डार्क ब्राउन, उसकी डक्ट ये आ रही है बच्चों, यहां देखिए येलो कलर ये वाली, ये इसकी फेलिक डक्ट है, समझना। ये है यूट्रिकुलर, वो फेलिक डक्ट है, फेलिक ग्लैंड है, और उसकी ये फेलिक डक्ट है, ध्यान रखना। और ये जो ट्यूब निकल रहा है, this is ejaculatory duct, इसको हम एजाकुलेटरी डक्ट कहेंगे। जब बच्चों आप स्पर्मेटोफोर देखते हैं सेमिनल वेसाइकल में, जिसमें पहली कवरिंग है जो इस यूट्रिकुलर ग्लैंड ने दी थी, वो नीचे आएगा यहां पर, और यहां आते ही एजाकुलेटरी डक्ट एक कवरिंग और डालेगा तो वो बाइलेयर्ड हो जाएगा। पहली कवरिंग किसने बनाई? यूट्रिकुलर ने। दूसरी कवरिंग कौन बनाएगा? एजाकुलेटरी डक्ट। और जब ये मेल गोनोपोर से बाहर आएंगे तो ये काइटिनस प्लेट मिलेंगी आपको, ध्यान रखिएगा। वन टू एंड थ्री ये काइटिनस प्लेट हैं बच्चों, ये एक्सटर्नल जेनिटेलिया हैं, ये गोनेपोफाइसिस हैं, ये फेलोमियर हैं और ये इरेगुलर टाइप की काइटिनस प्लेट हैं। ये एक्सटर्नल जेनिटेलिया NCERT ने नाम दिए हैं, ध्यान रखना। फेलोमियर्स तीन होते हैं, लेफ्ट, राइट और वेंट्रिकल, बस इतना याद रखना है, लेफ्ट, राइट और वेंट्रिकल। ये जो वर्ड्स यहां लिख रखे हैं, लेफ्ट फेलोमियर, टिटिलेटर, शूडोपेनिस, ये शूडोपेनिस, टिटिलेटर इस लेफ्ट फेलोमियर के पार्ट होते हैं बेटा, ध्यान रखना। और लेफ्ट फेलोमियर पर कौन खुल रही है? फेलिक, ध्यान रखिएगा। क्लियर? ये अपने को ध्यान में रखना है। तो ये फेलोमियर्स हो गए, इन पे ये डक्ट आके खुलेंगी। अब जैसे देखो यहां से बाई लेयर्ड स्पर्मेटोफोर नीचे गिरेगा तो ये जो फेलिक डक्ट है ये अपना सिक्रेशन और डाल देंगी, तो लास्ट में जब वो बाहर इन प्लेट्स पर गिरेगा तो उस पर कितनी कवरिंग होंगी? थ्री। तो जब वो डिस्चार्ज करेगा स्पर्मेटोफोर को तो ट्राई लेयर्ड स्पर्मेटोफोर होता है बेटा, ध्यान रखना। पहली लेयर यूट्रिकुलर ग्लैंड ने बनाई, दूसरी लेयर एजाकुलेटरी डक्ट ने बनाई और तीसरी फेलिक डक्ट ने बनाई। और जब डिस्चार्ज हुआ तो ट्राई लेयर्ड स्पर्मेटोफोर डिस्चार्ज हुआ through the male body. Clear? तो ये मेल में हमने पूरा का पूरा रिप्रोडक्टिव सिस्टम यहां पर देख लिया है। सेम फीमेल में चलते हैं। फीमेल में आप देखिए, ये पूरा जो येलोइश पार्ट आप देख रहे हैं एनलार्ज, ये पूरा ओवरी है कंप्लीट। इस ओवरी में भी कुछ टेंटाकल्स निकले होते हैं जिन्हें ओवेरियोल्स कहते हैं। बड़ा सिंपल है, एट ओवेरियोल्स इधर, एट ओवेरियोल्स इधर, हर एक ओवेरियोल में एक ओवा का फॉर्मेशन होता है। तो एट ए टाइम एट ओवा इधर बनते हैं, एट इधर बनते हैं, टोटल कितने हो गए? सिक्सटीन। तो ओवरी के जो एनलार्जमेंट्स हैं वो ओवेरियोल्स हैं, इनका पोजीशन अलग है। वो फोर से सिक्स था टेस्टिस, ये टू से सिक्स है, ध्यान रखिएगा। Two to six abdominal segment में ओवेरियोल्स ओवरी मिलती है। अब देखिए इधर से जब ओवरी की हमने बात की तो ओवरी से निकली ओविडक्ट, वो अपने को ध्यान रखनी है, और दोनों ओविडक्ट कॉमन ओविडक्ट बनाएंगे जिसको वेजाइना कहेंगे। तो ये एनलार्ज पार्ट हो गया कॉमन ओविडक्ट। अब देखो जो जेनिटल चैम्बर हम पढ़ रहे थे सेवन एट नाइन, वो ये आपको देखने को मिलेगा। क्लियर? देखो ध्यान से समझना, ये इंपॉर्टेंट पार्ट है। एट ओवा इधर से आए, एट इधर से आए, तो इस चैम्बर में सिक्सटीन ओवा गिरेंगे, और इस सिक्सटीन ओवा के गिरने पर यहां पर भी थ्री थ्री काइटिनस प्लेट होती हैं, वो इस तरीके से मूवमेंट करेंगी तो वो उनकी दो रो बना देंगी, एट इधर और एट इधर।
फीमेल में जो वर्किंग थी वो कंप्लीट, 8 इधर से आए, 8 इधर से आए, 16 नीचे गिरे, तो जो एक्सटर्नल प्लेट्स हैं वो इसे अरेंज करेंगे दो प्लेट के अंदर। कंफर्म? अब कॉपुलेशन हुआ तो मेल के जो स्पर्मेटोफोर ट्राई लेयर्ड थे वो बच्चों इस जगह पर स्पर्मेथिका होती है, उसके प्लेटफॉर्म पर आके गिरते हैं। ध्यान रखना, ये मेरा हाथ क्या है, स्पर्मेथिका का प्लेटफॉर्म है। तो जब कॉपुलेशन के बाद रिलीज हुए स्पर्मेटोफोर तो इस प्लेटफॉर्म पर रिलीज होंगे एंड then finally वो दो स्पर्मेथिका के अंदर फिल हो जाएंगे। और यहां से जब फिल होंगे ना बच्चों, तो ध्यान देने वाली बात है कि जो ट्राई लेयर्ड कोट है वो तो हट जाएगा और केवल स्पर्म जो है वो स्पर्मेथिका में स्टोर होंगे। तो एक बड़ा अच्छा क्वेश्चन बनता है, in male cockroach sperm stored in seminal vesicle, in female after copulation sperm stored in spermatheca. Confirm? अब देखिए जो 8 और 8 16 ओवा आए थे वो आ चुके हैं, इधर स्पर्मेथिका में स्पर्म आ चुके हैं, तो ये स्पर्म यहां से निकल के ओवा को फर्टाइल करेंगे। तो ओवा को फर्टिलाइजेशन जब हम करेंगे तो इंटरनल फर्टिलाइजेशन होगा कि नहीं होगा? अब मैं पुरानी बात पर आता हूं जिसको समझना। मैंने कहा था 7 8 9 ने फोल्ड लिया और एक चैम्बर बना दिया, उसके दो हिस्से मैंने इस पेन से किए थे, आगे जेनाइटल चैम्बर, पीछे मेरी साइड में ऊथिका चैम्बर। तो हुआ क्या बच्चों कि यहां फर्टिलाइजेशन हुआ आगे वाले चैम्बर में, जो ऊपर से 16 ओवा आए, स्पर्मेथिका से स्पर्म आए, तो फर्टिलाइजेशन हुआ, इंटरनल फर्टिलाइजेशन हुआ। अब क्या हुआ कि जब ये नीचे गिरे तो ये देख रहे हैं आप, ये कोलेटरल ग्लैंड्स हैं, लेफ्ट और राइट। ये दोनों कोलेटरल ग्लैंड्स जो आप देख रहे हैं, ये एक ब्राउन स्क्लेरोप्रोटीन रिलीज करती हैं। किसके ऊपर? उन 16 ओवा के ऊपर रिलीज करेंगे। क्लियर? और उससे फिर उसकी एक कोटिंग बनेगी, उस कोटिंग को हम कहेंगे नाम ऊथिका। क्या कहेंगे? ऊथिका। कहां बन रही है? ऊथिका चैम्बर में, जो पीछे वाला चैम्बर था। तो 8 और 8 आए, एटी, अ, 16, 16 के ऊपर स्पर्म गिरे तो हो गए फर्टाइल। फर्टाइल को ऊथिका चैम्बर में हम ले गए और चैम्बर में ले जाके हमने कोलेटरल ग्लैंड से ब्राउन स्क्लेरोप्रोटीन डाल के उस पर क्या बना दिया? ऊथिका। अब फीमेल इन्हें ऐसी जगह पर डिस्चार्ज करेगी जहां फूड की अवेलेबिलिटी हो और मॉइस्चर हो, क्योंकि ऊथिका ड्राई हो गया तो सारे के सारे Cockroach उसमें अंदर जो फर्टाइल होके बनने वाले हैं, डेवलप होके बनने वाले हैं, वो खत्म हो जाएंगे। और जब वो ऊथिका से निकलेंगे तो सबसे पहले अवेलेबिलिटी उनकी फूड की होनी चाहिए, वरना वो सर्वाइव नहीं कर पाएंगे। तो वो ऐसी जगह पर डिस्चार्ज करेंगे जहां मॉइस्चर हो और जहां पर फूड की अवेलेबिलिटी हो। ये हमें ध्यान में रखना है। क्लियर बच्चों? अब उसके बाद हम देखें आगे, तो मेल से आया स्पर्मेटोफोर, फीमेल से आए ओवा, फर्टिलाइजेशन हुआ बच्चों जेनिटल चैम्बर के अंदर।
और उसके बाद उथिका बना, उथिका को ड्रॉप किया गया कहां पर? Near the food and humidity. Clear? अब क्वेश्चन यहां इंपॉर्टेंट बनता है नंबर्स के हिसाब से। पूरी लाइफ टाइम में कितने ऊथिका फीमेल बनाएगी ये याद रखना है, and that one is 9 to 10। पहला पॉइंट याद रखना है, कितने ऊथिका बच्चों? 9 टू 10। एक ऊथिका में कितने ओवा हो सकते हैं? 14 टू 16, एक दो डैमेज हो सकते हैं, राइट। और जब ऊथिका से छोटा Cockroach निकलेगा तो उसे कहेंगे निम्फ। ये लार्वा नहीं है, एक तरीके का इनकम्प्लीट स्ट्रक्चर होता है, और इसलिए इसके जो मेटामॉर्फोसिस का टाइप है उसे प्योरोमेटाबोलस कहा जाता है, निम्फल स्टेज बनने की वजह से। क्लियर? तो छोटा जो लार्वा जैसा दिखता है वो निम्फ है। अब ये निम्फ क्या करेगा? बार बार मोल्टिंग करता चला जाएगा और फिर अडल्ट Cockroach बनेगा। तो बीच में जो मोल्टिंग का नंबर आएगा वो कितना होगा? 13। यानी 9 और 10 क्या है बताइए जरा, 9 और 10 क्या है? ओके। उसके बाद 14 टू 16 क्या है? 13 क्या है? लार्वा जैसा स्ट्रक्चर जो इसमें दिखेगा वो क्या है? छोटा Cockroach, निम्फ है। और अडल्ट कितनी मोल्टिंग करेगा? 13 करके आगे बढ़ेगा, तब जाके हमें एक अडल्ट Cockroach जो है वो दिखाई देता है। तो कुल मिलाकर बच्चों इसको रिदम में दो तीन रिवीजन लगाना, एक क्वेश्चन 100% आता है और आएगा, कोई नहीं रुका है आज तक, हमेशा आता है। और अच्छा क्वेश्चन क्या होता है इसमें, which one is not related with cockroach, तो वो क्या करेगा, एक ऑप्शन डाइजेस्टिव से, एक रेस्पिरेटरी से, एक सर्कुलेटरी से, एक रिप्रोडक्टिव से डाल देगा। तो हम जो टिपिकल पार्ट छोड़ के जाते हैं उसका एक ऑप्शन जरूर होता है, या तो एब्डोमिन का होगा या रिप्रोडक्टिव सिस्टम का जरूर ऑप्शन होगा। इसलिए इन दोनों पार्ट को तो पढ़ के ही जाना, बाकी नहीं भी पढ़ोगे एक रिवीजन लगा लोगे तो भी उससे कंप्लीट कर देंगे। ओके, तो ये कहानी थी बच्चों द ग्रेट Cockroach की। क्लियर? देखो जब जंग लड़नी हो ना तो खाना पीना भी सोल्जर्स भूल जाते हैं, ये ध्यान रखना। और जब बात कैरेक्टर की हो और बात अपने फ्यूचर निर्माण की हो तो डेफिनेटली हमें पानी भी नहीं पीना चाहिए, समझे आप? तो इसलिए पढ़ाई से मत घबराओ, और एक बार अच्छे से पढ़ लिए ना बेटा तो जिंदगी भर सैल्यूट मैं करूंगा आपको, ठीक है? तो पढ़ाई बहुत इंपॉर्टेंट है लाइफ में। चलिए आगे बढ़ते हैं। सब कुछ हम एम्फीबिया में देख चुके हैं, कुछ स्पेशल कैरेक्टर निकाल लेते हैं। Common name Rana tigrina, poikilothermal animal है, और कलर भी चेंज करता है। अब पॉइंट को समझना, एमएसएच और मेलाटोनिन मेटाक्रोसिस दिखाते हैं, colour changing process is called metachrosis. और उससे इसका जो बिहेवियर होता है प्रेडेटर से या प्रे से छिपना, वो कैमोफ्लेज होता है। देखिए बात ध्यान रखना, जो मैकेनिज्म है कलर चेंजिंग की वो मेटाक्रोसिस है, और प्रेडेटर और प्रे से बचना, यानी प्रे से बचना नहीं, प्रे से तो प्रे को तो ढूंढना है लेकिन उससे छिपना जरूर है, और प्रेडेटर से बचने की जो एक्टिविटी वो कैमोफ्लेज है। तो बातें तो एक जैसी नजर आती है लिखते समय, लेकिन दोनों का मीनिंग अलग-अलग होता है, ध्यान रखिएगा। और सर्दियों में ये गायब हो जाते हैं, हाइबरनेशन, वो हमें मालूम है, अच्छे से ध्यान रखना। बॉडी पर स्मूथ और स्लिपरी स्किन होगी, ऊपर ऑलिव कलर होगा और नीचे पेल येलो कलर होगा। बॉडी की बात की तो हमने हेड और ट्रंक देखा था, नेक नहीं देखा, टेल नहीं देखा था, ध्यान कीजिएगा। क्लियर? हेड पर जब हम गए तो आईज थी और टिम्पेनम था, एम्फीबिया में आ चुके हैं सारे कैरेक्टर, ध्यान दीजिएगा। और टिम्पेनम ने ईयर को रिप्रेजेंट किया था, ये बात हमें ध्यान में रखनी है, जहां से साउंड सिग्नल्स रिसीव होंगे। डाइजेशन पर आए तो स्टार मार्क याद रखना, ये कार्निवोरस है पक्का, और कार्निवोरस में एलिमेंट्री कैनाल शॉर्ट होती है, ये बहुत इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है, ध्यान रखना। सलाइवरी ग्लैंड्स यहां एब्सेंट होती है, क्योंकि हमने टॉड का एग्जांपल लिया था और कहा था कि बुफो में पॉइजनस ग्लैंड सलाइवरी ग्लैंड का ही मॉडिफिकेशन होती है, तो सलाइवरी ग्लैंड यहां एब्सेंट होती है। एसेसरी ग्लैंड के फॉर्म में लीवर है, पेनक्रियाज है और गॉल ब्लैडर है। लीवर बाइल रिलीज करेगा, गॉल ब्लैडर उसे स्टोर करेगा, यानी कि उसमें से वाटर को रीएब्सॉर्ब करेगा। क्लियर? उसके बाद हम देखें रेस्पिरेशन में, तो मैंने चार पार्ट बताए थे एम्फीबिया में। गिल्स होंगे, उसके बाद बच्चों बकोफेरेंजियल कैविटी होगी, लंग्स होंगे, और बच्चों एक और पार्ट होगा जिसका नाम क्या है, स्किन, जो कि हाइबरनेशन में, रेस्पिरेशन में हेल्प करेगी। जब हम सर्कुलेटरी सिस्टम पर आए तो ये पोइकिलोथर्मल है, थ्री चैम्बर्ड हार्ट वाले एनिमल हैं, दो ऑरिकल और एक क्या होगा, वेंट्रिकल होगा। दो स्पेशल पॉइंट पे स्टार मार्क कर लो, साइनस वेनोसस और कॉनस आर्टेरियोसस यहां देखने को मिलता है, और साथ में रीनल पोर्टल सिस्टम भी हमें देखने को मिलेगा। क्लियर? जब हम ब्लड में जाते हैं तो आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स तीनों होंगी, ध्यान रखिएगा। हीमोग्लोबिन भी प्रेजेंट होगा और प्लाज्मा भी यहां पर हम ब्लड सेल्स के साथ ब्लड में देखते हैं। उसके बाद हम नर्वस सिस्टम पर आए तो हमारे नर्वस सिस्टम से कंपेयर कर लेना, सीएनएस भी है, पीएनएस भी है और उसका पार्ट एएनएस भी है। बस याद एक ही बात रखनी है, how many pair of cranial nerve found in the frog? 10 pairs. Pisces में 10, एम्फीबिया में 10, रेप्टिलिया में 10, लेकिन एव्स और मैमल्स में 12 पेयर्स होती हैं, ध्यान रखिएगा। रिप्रोडक्टिव सिस्टम पर आते हैं तो मेल में याद रखिए टेस्टिस ओवॉइड शेप होंगे, टेन से ट्वेल्व यहां वासा एफरेंशिया होंगी। और बच्चों बिडर कैनाल पे स्टार लगा लो, मेल का कैरेक्टरिस्टिक फीचर है, ये क्वेश्चन आता है कि बिडर कैनाल फाउंड इन, तो मेल फ्रॉग याद रखना है, मेल में होगा। फीमेल में जाएं तो ओवरीज होंगी और करीब ढाई हजार से तीन हजार ओवा रिलीज होते हैं फीमेल में, ध्यान रखिएगा बच्चों at a time. Clear? Fertilization मैंने कहा था पानी पे डिपेंडेंसी ज्यादा है, इसलिए फर्टिलाइजेशन इनमें इंटरनल होता है या एक्सटर्नल होता है? एक्सटर्नल होता है। क्लियर? और बच्चों इनके चिंटू का नाम है टैडपोल। समझ में आया? तो बताइए डेवलपमेंट डायरेक्ट या इनडायरेक्ट? इनडायरेक्ट होगा। क्लियर? तो ये कहानी है छोटे से फ्रॉग की, छोटी सी कहानी। ऑल द बेस्ट। अच्छे से आपको NCERT को फिर रिवाइज करना एक बार, ताकि आपने जो टाइम यहां दिया है अपना कीमती, वो डेफिनेटली आपको सिलेक्शन की ओर ले जाए। और मैंने कहा था एनिमल टिश्यू से एक या दो, डाइवर्सिटी से चार, Cockroach Frog से कभी-कभी एक एक या टोटल एक क्वेश्चन आ सकता है। तो टोटल सिक्स या सेवन क्वेश्चंस की जर्नी जो है वो हमने इस सिलेबस से पूरी की है। जय श्री कृष्ण बच्चों।